पुर्दू बाल भरती दूसरी जमात असलाम आलेकम नाजरीन आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ लेकिन मज़े की बात ये है कि इस कहानी में कुछ अलफाज और कुछ तस्वीरों का संगम नजर आएगा यानि आपको जो जुम्ले हैं कहानी के उसमें सिर्फ अलफाज नहीं बलके सासा तस्वीरें भी दी नजर आएगी और हमें उन तस्वीरों की नाम वहां पर बोलकर जुम्ला मकमल करना है तो चलिए देखते हैं क्या है कहानी अमी ने फलों की दुकान से फल करी दे उन्हें टोकरी में रखा उसी वक्त मेस पर रखे हुए फल आपस में लड़ने लगे सेप ने कहा मैं तुम्हारा बाद्शा हूँ तुम्हें मेरा कहना मानना पड़ेगा उतने में अननस ने कहा मैं बड़ा हूँ मैं ही बाद्शा हूँ अनार ने चिड़कर कहा नहीं, नहीं, मैं हूँ तुम्हारा बाद्शा, मेरा लाल-लाल रंग तो देखो, केले ने कहा, नहीं, मैं हूँ बाद्शा, क्यूंकि मैं बहुत ज़्यादा खाया जाता हूँ, अंगुर ने कहा, मेरी सुनो, तमाम मीठे फलो में मेरा ही मज़ा खट्टा मीठा है, इसलिए म मैं ही तुम्हारा बादशाह हूं। आवला और स्ट्रॉबेरी लड़ाई खत्म करने की कोशिश करने लगे लेकिन कोई किसी की सुनने के लिए तैयार ही नहीं था। तभी अम्मी वापस आई। उन्होंने सबको मिलाकर फलों का सलात बनाया और घर की तमाम लोगोंने मज़े ले लेकर खाया। नाजरी अभी आपने ये जो तस्वेरी कहानी थी इसको सुना और उन तस्वेरों के मदस सही हमारी ये जो कहानी है वो मुकमल हो पाई है। उमीद कहती हूँ कि आपको ये कहानी समझाई होगी और इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिला है यही कि किसी को भी हकीर मत चानों कोई किसी से बड़ा ये छोटा नहीं होता सबका दर्जा अलह ताला ने बराबर मतायन किया है इसलिए हमें चाहिए कि दूसरों का एधराम कर खुद को दूसरों से आला ना समझें और दूसरों की इज़द करना हमारा अखला की फर्स बनता है तो चलिए इसी के साथ मैं इजासत चाहूंगी मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ नई मालूमात और नए दर्स के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल